एक वक्त के बात है, किसी सहर में एक कंजूस ब्रामट राता था, एक दिन उसे भिक्षा में जो सत्तु मिला, उसमें थोड़ा सा खाकर माकी का उसने एक मटके में भर कर रख दिया, फिर उसने उस मटके को खूटी से टैंग दिया और पास में ही खाट डाल कर सो गया, सोते सो बेच कर बकरियां खरीद लूँगा, बाद में इन बकरियों को बेच कर गया खरीद लूँगा, इसके बाद भैस और घोड़े भी खरीद लूँगा, कंजूस ब्रामट के बिचित दुन्या में पूरी तरह खोच चुका था, उसने सोशा कि घोड़ों को अच्छे कीमत पर बेच कर खुब सारा सोना खरीद लूँगा, फिर सोने को अच्छे दाम पर बेच कर बड़ा सा घर बनाऊंगा, मेरे समपत्ती को देखकर कोई भी अपनी बेटी की साधी मुस्तिकरा देगा, साधी के बाद मेरा बच्चा होगा, मैं इसका नाम मंगल रखूँगा, फिर ज जूर से ही उसे खेलती हुए देखकर आनंद लूँगा, जब बच्चा मुझे परसान करने लगेगा, तो मैं गुस्चे में पत्नी को पलूँगा, और कहूंगा अगर तुम बच्चे को ठीक से संभाल भी ने सकती हो, अगर वा घर के कामें बैस्त होगी, और मेरी बात का नहीं करेगी, तब मैं गुस्चे में उठकर उसके पास जाऊंगा, और उसे पहल से ठोकर मारूंगा, इस सारी जो बाते सोचते सोचते प्रामार का पहर उपर उठता है, और सत्तू से भरे मटके में ठोकर मार देता है, जिससे उसका मटका तूट जाता है, इस तरह सत्तू से भरे मटके के साथ ही खंजूस प्रामर का सपना भी चकना चुर हो जाता है तो दोस्तों इस कहानी से मिस्चिक मिलती है कि किसी भी काम को करते वक्त मनमें लोब नहीं आना चाहिए लोब का फल कभी भी मिठा नहीं होता है साथ ही सिर्फ से अपने देखने से सफ़ादा नहीं मिलती इसके लिए मिहत करना भी जरूरी है दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके और से बताएं मुझेमी देखिया कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो अवच्छी लाइक और सेयर करें मैं ऐसी ही कहानिया लाता रहूँगा इसलिए SP हिंदी स्टोरिज को सब्सक्राइब अवच्छ करें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें धन्यवाद तेंक्यू शादर अवार